Hello everyone, welcome back again to the channel explore life with Pratibha. और आज इस वीडियो में फिर से आपके साथ शेयर कर रही हूँ पुराने डिस्कार्डेड क्लोथ्स के कुछ नए आइडियाज़। और पिछली वीडियो में अगर आपने देखा होगा तो मैंने ये जो सुंदर सा बैग आपको दिखाई दे रहा है ये क्रिएट किया था अपने हस्बैंड की पुरानी जीन्स से। और साथ ही में अपने बेटे की यहाँ पे जो चेयर है स्टडी टेबल के साथ की, तो ये थोड़ी सी मतलब चुभने वाली जैसी हो गई थी, काफ़ी पुरानी हो गई है। तो इसके लिए भी एक गद्दी जैसा बनाया था, वो भी मैंने बनाया था अपने हस्बैंड की पुरानी शर्ट से। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आज की वीडियो के इस आइडिया को देख लेते हैं। यहाँ पे ये जो जैकेट है ये मेरे बेटे की है। तो और पिछले दो सालों से विंटर्स में इसे खूब पहना है और इसकी हालत अब काफ़ी ख़राब हो गई है। और जब बेटा खेलने जाता है ना तो कपड़े इस तरह से फट जाते हैं और इस तरह की जैकेट्स वगैरह होती हैं वो रिपेयर भी नहीं होती हैं घर में। तो डिस्कार्ड करने से पहले मैंने सोचा कि इसका कुछ ना कुछ यूज़फुल चीज़ बनाई जाए। तो मैंने जैकेट का जो ऊपर वाला पार्ट है, शोल्डर्स और जो आ, मतलब इसके आर्म्स हैं वहाँ से मैंने इसको कट कर दिया है और बीच वाला पोर्शन सारा जो नीचे का होता है वो रख लिया है और उसको दोनों साइड से बस सिलना है। बहुत ही सिंपल सा organizer है। आपको इसको बनाने में हार्डली दस मिनट लगेंगे और बहुत ही काम आने वाला है ये आपकी वार्डरोब में या फिर अंडर बेड स्टोरेज में, जहाँ पर भी आप अपने कपड़े स्टोर करके रखते हैं। तो यहाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर stitching मेथड मैंने पूरा नहीं दिखाया, बिल्कुल सीधी सीधी सिलाई लगानी है दोनों तरफ और कुछ भी नहीं करना है। और ध्यान से जो जिप वाला पोर्शन है उस वाले पार्ट को आराम से मतलब stitch कीजिएगा और बहुत ही आसानी से सिल जाएगा। चाहे तो आप सुई धागे से भी सिल सकते हैं। और फ्रेंड्स, हमारे घर में इस तरह के कपड़े होते हैं काफ़ी सारे, हम लेके रखते हैं, या तो हमें खुद अपने लिए तैयार करवाने होते हैं या फिर किसी को देना भी होता है। तो इस तरह के कार्डबोर्ड बॉक्सेस के अंदर ये पैक हो, होकर आते हैं, मतलब जहाँ से हम साड़ी खरीदते हैं। तो काफ़ी सारा स्पेस ले लेते हैं ये कार्डबोर्ड बॉक्सेस हमारे वार्डरोब में। तो आप इस तरह से ना स्टोर करके आप इनको निकाल के इस तरह से इस organizer में रख सकते हैं। और यहाँ पर देखिए मैंने तीन साड़ियाँ रख दी हैं और इसके अंदर काफ़ी सारा स्पेस है इसके अभी भी। तो इसमें तीन चार क्या पाँच छः साड़ी इस तरह से आराम से ऑर्गेनाइज होकर आ जाएंगी और आपको बहुत ही कम स्पेस में ज़्यादा सब कपड़े आप स्टोर कर सकते हैं। और इस तरह से आपके जो नए कपड़े हैं उनमें धूल भी नहीं लगेगी और आपका अननेसेसरी स्पेस जो वार्डरोब में घिर रहा था वो भी नहीं घिरेगा। तो यहाँ पर एक एक और यहाँ पर सूट सेट था वो भी मैंने रख दिया है। तो आप इस तरह से ऑर्गेनाइज़ करके अपने वार्डरोब में इस organizer को रखिए। और यहाँ पर मैंने आ, मतलब आपको दिखाया है नए कपड़े रख के, आप चाहें तो इसमें आ, कोई और कपड़े भी रख सकते हैं, पुराने कपड़े भी इस तरह से ऑर्गेनाइज़ करके रख सकते हैं। अगर चाहें तो आप इन कार्डबोर्ड बॉक्सेस को संभाल कर रखना चाहते हैं, अगर आपको नए कपड़े किसी और को देने हैं तो संभाल कर रखिए, नहीं तो आप इन्हें डिस्कार्ड कर सकते हैं। तो बस यहाँ पर देखिए, अगर आपने मेरा एक वीडियो देखा जो मैंने ये वाली वार्डरोब को ऑर्गेनाइज़ किया था, तो यहीं पर ये सारे जो बॉक्सेस रखे हुए थे और बहुत सारा स्पेस घिरा हुआ था और बहुत कम स्पेस में अब यहाँ पर काफ़ी सारे मैंने कपड़े स्टोर करके रख दिए हैं।
तो फ्रेंड्स मेरे ज़ीरो कॉस्ट organizer का आइडिया कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर एक टी शर्ट है, ये येलो कलर की जो मेरी बेटी की है, काफ़ी पुरानी है ये और छोटी हो गई है। जब बच्चों के कपड़े छोटे हो जाते हैं तो उनका क्या किया जाए समझ ही नहीं आता है और काफ़ी अच्छी कंडीशन में ये वाली टी शर्ट है। और बच्चों के जो पुराने कपड़े होते हैं ना तो उनसे काफ़ी सारी यादें भी जुड़ी होती हैं। और ये वाली टी शर्ट ना इसको आ, मतलब मेरी बेटी को उसकी मौसी ने दी थी, लेकिन ये इसको भी छोटी हो गई, तो अब इसका क्या किया जाए। तो मैंने सोचा यहाँ पर इसका एक जुगाड़ से बनाते हैं कुशन। तो यहाँ पर मैंने काट लिया था उसको सिक्सटीन इंटू सिक्सटीन में, तो इसका मैं कुशन बनाने लगी हूँ और बस सिंपल सी एक सिलाई करी है। और फ्रेंड्स आप अपने बच्चों के पुराने टॉयज़ का क्या करते हैं, ये देखिए यहाँ पर मेरी जो देवरानी के बच्चे हैं उनके ये टॉयज़ पड़े हैं काफ़ी सारे घर में। तो जब बच्चे उनसे खेल खेल कर बोर हो जाते हैं तो फिर फेंक देते हैं वो, और इसकी कंडीशन काफ़ी ख़राब हो गई थी। तो मैंने यहाँ पे फिर इसको आ, कई बार हमने इसको सिल भी लिया है, लेकिन अब ये ज़्यादा ही ख़राब हो गया था, इधर उधर पड़ा पड़ा घूमता रहता था। तो हमने इसका जितना भी फाइबर था वो सब निकाल लिया है। यहाँ पर फाइबर को निकालने में मैंने बच्चों की हेल्प ले ली थी, तो बच्चे एंजॉय करते हैं ऐसे काम। जब कोई मैसी वर्क करना होता है ना तो बच्चों को बहुत मज़ा आता है। तो बच, दोनों बच्चों ने हेल्प कर दी थी सारा फाइबर निकालने में। और फिर इसको हम थोड़ा थोड़ा इस तरह से खोल लेंगे, और जब हम फाइबर को खोल लेते हैं तो वो मतलब उसकी जो क्वांटिटी है काफ़ी बढ़ जाती है। और अगर आप अपने बच्चों का पुराना टॉय नहीं ख़राब करना चाहते तो कोई पुराना तकिया आपके पास पड़ा हो तो उसकी रुई या फिर फाइबर निकाल के भी उसको इस तरह से पीन लीजिए, इसको पीनना कहते हैं, या फिर आप जो पीनने वाली मशीन है उससे भी करवा सकते हैं। इससे काफ़ी इसकी क्वांटिटी बढ़ जाएगी और जब इसको हम दोबारा से किसी नए कुशन में फिल करेंगे तो ये पहले से ज़्यादा फ्लफ़ी भी हो जाएगा। और फ्रेंड्स इस फाइबर के साथ साथ मैंने जो छोटे छोटे कतरने पड़ी थी जो पिछली वीडियो में आपके साथ आपको दिखाया था, मैंने शेयर किया था आपके साथ, पिलो कवर बनाए थे, तो उसके काफ़ी सारे कपड़े बचे हुए थे कुर्ती वगैरह के, तो छोटे छोटे टुकड़े काट कर आप इसके अंदर भर दीजिए, आपका बहुत ही फ्लफ़ी कुशन बन के तैयार हो जाएगा। आप ऑनलाइन सर्च करके देखिएगा, इस तरह के जो कुशन का सेट होता है फाइव का, वो 800 या 700 रुपये तक का आता है और उसकी लाइफ भी ज़्यादा नहीं होती है, तो बहुत जल्दी पिचक जाते हैं। और आप इस तरह से अपने पुराने कुशन का या फिर पुराने ओल्ड टॉयज़ का यूज़ कर सकते हैं। तो बस यहाँ पर ये मेरा कुशन बन के तैयार हो गया है। और देखिए और देखिए इस तरह से मैंने कितने सारे पैसे बचा लिए हैं। अगर आप भी इस तरह से जुगाड़ से काम चलाते हैं तो आप भी इस तरह से बनाइए, और थोड़ी सी मेहनत तो लगती है, लेकिन जब भी कोई आप अपने हाथों काम अपने हाथों से करते हैं तो दिल को तो बहुत ज़्यादा खुशी होती है। मैं तो ऐसा ही करती हूँ, आप क्या करते हैं पुराने कपड़ों का, पुराने टॉयज़ का, मुझे कॉमेंट ज़रूर कीजिएगा ताकि मुझे भी नए नए आइडियाज़ मिल सकें। और यहाँ इस कुशन की फ्लफीनेस तो आप देख ही सकते हैं। तो फिर जब एक कोई चीज़ अच्छी बन जाती है तो मन करता है कि ऐसा ही दूसरा भी क्रिएट करो। तो यहाँ पर मैं सेकंड आइडिया आपको दे रही हूँ। अगर आप टी शर्ट से नहीं बनाना चाहते तो इस तरह के जो बैग्स होते हैं तो आपके घर में जब कुछ सामान लाते होंगे तो आते ही होंगे एक्चुअली। और इस तरह के clothbag ना काफ़ी स्ट्रॉन्ग होते हैं, तो आपने देखा होगा जो मार्केट से हम कुशन खरीदते हैं वो कभी कभी इस तरह के कपड़े में ही होते हैं। और ये वाला जो बैग है मेरे हस्बैंड लेकर आए थे, वो बाहर जाते रहते हैं ऑफिस के काम से, तो होटल में जब स्टे करते हैं तो उन्होंने लॉन्ड्री करवाई होगी, तो लॉन्ड्री के साथ ये वाला बैग उनको मिला था। तो काफ़ी मजबूत था ये, तो मैंने इसको संभाल के रख लिया था, तो आज मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। तो देखिए यहाँ पे सिंपल सा मैंने ये वाले कुशन के नाप से इसको काट लिया है, सिंपल एक कट लगाया है और इसी से मैं कुशन रेडी करूँगी। तो कुशन फिलर हमारा इससे भी एक बन के तैयार हो जाएगा। एक आइडिया तो आपको ये मिल गया कि आप टॉयज़ की पुरानी फाइबर उसके अंदर भर लीजिए। अगर आपके पास फाइबर नहीं है तो आप आपके घर में जितने भी डिस्कार्डेड क्लोथ्स हैं आप उनको मतलब छोटी छोटी इस, इस तरह से कतरने काट लीजिए और इसमें फिल कर दीजिए। आपको बिना कॉस्ट का एक फिलर कुशन फिलर बन के तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे जो बेटी है वो भी हेल्प कर रही थी मेरे इस काम में। और जो यहाँ पे जो इस तरह के जो बैग्स होते हैं ना और क्लोथ्स के बैग होते हैं तो वो भी फिल कर सकते हैं आप इसको। तो इसके जो कटिंग बची थी वो भी हमने काट ली है। और यहाँ पर जो होली की टी शर्ट थी ये बिल्कुल डिस्कार्ड ही करनी थी, पिछली वीडियो में मैंने आपको दिखाया भी था। इस तरह की टी शर्ट जो होती है ना काफ़ी सॉफ्ट होती हैं, तो इनको मैंने कट कर लिया है। और यहाँ पर जो शर्ट का जो मैंने अभी आपको दिखाया था बेटे की चेयर के लिए जो मैंने गद्दी जैसा बनाया था, तो उसके सारा का सारा पार्ट मैंने यूज़ कर लिया। ये देखिए यहाँ पर जो बटन लगे हुए थे शर्ट में वो भी निकाल लिए हैं। और इस तरह के जो फिलर आप बनाएँ तो जो पुरानी सॉक्स होती हैं, ये देखिए पुरानी सॉक्स इसमें इस तरह से छेद हो जाते हैं, तो सॉक्स तो पूरे सीज़न मतलब बारह महीने पहनी जाती है, तो बहुत सारी सॉक्स हमारे घर में इस तरह से निकलती है। तो आप इसमें भी मतलब काट के इस तरह से छोटी छोटी स्ट्रिप्स करके भर दीजिए। और मैंने सारी चीज़ें अच्छे से वॉश कर ली हैं, ये मत सजी समझिएगा कि कोई चीज़ गंदी है, तो फिल करने से पहले एक बार आप उस कपड़े को अच्छे से वॉश ज़रूर करें। और फ्रेंड्स यहाँ पर जो हमने कतरने काटी थी तो वो भी कम पड़ गई। आप इस तरह के फिलर बनाएंगे तो आपके घर के जितने भी पुराने कपड़े हैं वो सब यूज़ हो जाएंगे। तो मैं मेरे जो मेरी सीज़र है वो अच्छे से काम नहीं कर रही थी, तो अब मैं और कपड़े काटना नहीं चाहती थी, मतलब मेरे हाथ में दर्द हो गया था। एक्चुअली जो सीज़र है वो बिल्कुल शार्प नहीं थी, तो काफ़ी प्रॉब्लम हुई है मतलब कपड़े काटने में। तो मैंने सोचा कि फिर से कुछ जुगाड़ करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक पुराना कुशन ले लिया है, जो यहाँ पे आप कुशन का वो कवर देख रहे थे ना, ये और जो ब्राउन कलर का है, ये भी मैंने पुरानी टी शर्ट से बनाया था, साइड में नॉट लगाकर। अगर आपको इस तरह का कुशन कवर बनाना सीखना है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फिर यहाँ पर इसकी फ़ाइबर मैंने निकाल ली है और और इसको फिल करने के लिए मैं सोची थी जो मेरे बेटे का एक टैडी है बहुत पुराना है, तो वो मैंने बेटे से पूछा कि उसको निकाल के उसकी फ़ाइबर फिल कर देती हूँ, लेकिन उसने मना कर दिया। तो बच्चों को अपनी चीज़ों से लगाव होता है, लेकिन आप ये सब करने से पहले एक बार अपने बच्चों से ज़रूर पूछिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स ये वाला कुशन भी बनके तैयार हो गया है और अभी मेरे पास कुशन कवर नहीं है, तो यहाँ पर पुराने कवर ही मैं आपको चढ़ाकर दिखा रही हूँ। और जल्दी ही मैं इनके लिए आ, मतलब नए कुशन बनाऊंगी तो आपके साथ शेयर करूंगी। तो फ़िलहाल मतलब प्रेजेंटेशन के लिए मैंने यही वाले कवर चढ़ा दिए हैं।
और आप इस तरह से अपनी मनचाहे शेप के कुशन फिलर रेडी कर सकते हैं। सिक्सटीन इंटू सिक्सटीन कर लीजिए, एट बाई एट कर लीजिए या फिर ट्वेंटी फोर इंटू ट्वेंटी फोर के कर लीजिए। तो यहाँ पर देखिए दोनों कुशन मैंने इसके ऊपर डाल दिए हैं और बहुत ही फ्लफ़ी बने थे ये वाले कुशन कवर और इस तरह का लुक आ रहा था इनका। और इस तरह के कुशन फिलर का पूरा सेट मैं जल्दी ही बनाऊंगी। आई होप फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा इसी तरह की यूज़फुल वीडियो देखने के लिए। तो आपसे जल्दी ही मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.